क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trust channel study for civil services पे आज आपको समक्ष लेके आ गए हैं twenty six mega current affair Hindi English दोनों भाषाओं में। यूपीएससी UPSC के अलावा स्टेट पीसीआई एग्जामिनेशन संबंधित जो प्रीलिम्स और मेंस के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक हो सकते हैं वो है ये। देखिए, साइक्लोन नया आ गया अब यास, ठीक। पहला कौन सा था इस साल का इंडियन ओशन में, वो था ताउते, अब ये आ गया यास नाम से, ठीक। क्या है पूरी जानकारी देखेंगे। इंडिया वाले जो है अब देखिए, कोविशील्ड तो है जिसको WHO ने कर रखी है, मान्यता दे रखी है अपनी इमरजेंसी लिस्ट में, ठीक। अब इंडिया पुश कर रही है कि Covaxin को भी हो जाए, ऐसा क्यों, जानेंगे पूरा। और देखो, यूके जो है डिजिटल बॉर्डर बनाना चाह रहा है, डिजिटल बॉर्डर बनाना चाह रहा है, प्लान इसके लिए उन्होंने निकाल दिया है, डिजिटल सीमा की योजना का अनावरण करेगा। और चौथा जो टॉपिक है हमारा वो है कि लिथुआनिया ने जो है चाइना के द्वारा एक ग्रुप चलाया जा रहा है, उसको छोड़ दिया है, कहा है कि काफ़ी विभाजनकारी है ये ग्रुप, ठीक। लिथुआनिया कौन सी, लिथुआनिया कौन सी कंट्री है, बाल्टिक कंट्री है, बाल्टिक सी के पास में पाई जाती है, ठीक। लातविया और लिथुआनिया आपने सुना होगा नाम। मैप जरूर देखो, क्वेश्चन UPSC जो है मैपिंग बेस्ड जरूर पूछेगा। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग जो है, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, ये इसके बारे में भी जानेंगे, कैसी क्या बॉडी है, क्या न्यूज़ में है, सारी चीज़ें। आज देखिए ट्वेंटी सिक्स मई को जो है इम्पोर्टेंट जो डे है वो है कि बुद्ध जयंती है आज, ठीक, Buddha Purnima है, ये इंपॉर्टेंट है आज का। Buddha Purnima क्यों मनाई जाती है ये पढ़ना उससे ज़्यादा ज़रूरी है हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक। और UPSC 2021 का 4 जून से और EPFO का 27 मई से नया पेड ग्रुप हमारा चालू होने वाला है। कंप्लीट पेड ग्रुप भी है और सिर्फ टेस्ट सीरीज का पेड ग्रुप भी है। अगर आप लोगों को ज़्यादा जानकारी लेनी है eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पे कॉल करके आप लोग जानकारी एडमिशन ले सकते हैं। चक्रवात यास आ गया है। भारत का जो मौसम विज्ञान विभाग है उसने बताया कि 22 मई के आसपास उत्तरी अंडमान सागर, ठीक, ये बे ऑफ बंगाल में आया है। जो पहले ताउते था वो कहाँ आया था, अरब महासागर में आया था, गुजरात में उसने लैंडिंग लैंडफॉल किया था, ठीक। और ये वाला जो है आपका अंडमान सी, नॉर्थ अंडमान सी में जो है फॉर्म हुआ है लो प्रेशर एरिया, और ये 22 मई को ईस्टर्न सेंट्रल जो बे ऑफ बंगाल है वहाँ ये पहुँच जाएगा। 27 तारीख तक ये बोला जा रहा है, देखिए यहाँ पे 26 मई इसमें बोल रहा है कि जो है यहाँ पे मतलब आज वेरी सीवियर साइक्लोन हो जाएगा स्टॉर्म, और ये ओडिशा वेस्ट बंगाल बॉर्डर के आसपास जो है पारादीप और सागर आइलैंड के पास में लैंडफॉल करेगा जाके, ठीक। और ये सेकंड है, पहला ताउते था, गुजरात में लैंडफॉल हुआ था, अरेबियन सी में हुआ था, ठीक। मोदी जी ने ये कहा है कि सब लोग disaster management अच्छे से करो, कोऑर्डिनेशन करो, जहाँ पे निकाल इवैक्यूएट हो सकता है, निकासी हो सकती है, वहाँ लोगों को हटाओ वहाँ से रिस्क एरिया से, ताकि जान माल का खतरा कम हो, ठीक। और ये एक्सट्रीमली हैवी रेनफॉल होने की जो है गुंजाइश है, ये मेदिनीपुर और आपका उत्तर और दक्षिणी 24 परगनाज में।
भद्रक, बालासोर, उड़ीसा, ये सारी जगहों पे, ठीक। यास का नाम इंपॉर्टेंट है, समझिए। यास उपरोक्त तूफान का नाम जो है ओमान ने दिया है। ओमान कहाँ है? अरब महासागर में, जो है आपका स्टेट ऑफ हॉर्मुज में पाया, के पास पाया जाता है ओमान, ठीक। और इसमें ओमान से ही पास में जो है एक पोर्ट है दुकुम नाम से, डुकुम, ठीक। ये इंडिया को उसने दिया है, ठीक, लॉजिस्टिकल सपोर्ट के लिए। तो देखो ओमान नाम आया तो उसके बारे में मैपिंग करो, देखो, जैसे ये मैंने आपको इन्फॉर्मेशन बताई, इसे खुद भी मैंने पहले भी बता रखी है ना, जब आप मैपिंग करोगे तो वहीं पे लिख लो डुकुम पोर्ट इंडिया के पास में। इसलिए मैंने कहा है कि दो मैप बुक आपको खरीदनी है, इंडिया के लिए जो है आपको ऑक्सफोर्ड वाली और वर्ल्ड geography के लिए जो है ओरिएंट ब्लैक स्वान, ठीक। यास जो है नाम इसको ओमान ने दिया। ओमान जो है, ये यास नाम जो है वो क्या होता है कि एक ऐसा पेड़ जिसकी सुगंध बहुत अच्छी है, ठीक, जास्मिन जैसा होता है ये सुगंध में। इसके अगला जो आएगा, जो भी आएगा, जब भी आएगा, उसका नाम गुलाब होगा और ये पाकिस्तान ने नाम सजेस्ट किया है, ठीक। हिंद महासागर में कैसे नाम सेलेक्ट किया जाता है ये सब मैं पहले पढ़ा चुका हूँ, बता चुका हूँ। चक्रवात के बारे में समझ लेते हैं कैसे क्या फॉर्म होता है। देखिए सिंपल चीज़ है, जो आपका जैसे ये विषुवत रेखा है, ये ट्रॉपिकल साइक्लोन की यहाँ बात हो रही है, तो यहाँ पे क्या है कि ये विषुवत रेखा जी इक्वेटर हो गया, ठीक, thirty degree north, thirty degree south. अब ये जो एरिया है इसमें जो है आपका बिल्कुल यहाँ पे तो नहीं आएगा, क्यों? क्योंकि इक्वेटर के पास में क्या चीज़ नहीं होती है, कोरियोलिस फोर्स नहीं होता है। कोरियोलिस फोर्स जो है आपका क्यों कैसे होता है, जो अर्थ है वो आपका वेस्ट टू ईस्ट घूमती है, ठीक, वेस्ट से ईस्ट घूमती है, तो उसकी वजह से जो है पोल के एरियाज़ में क्या होता है कि स्पीड कम होती है, इक्वेटर के एरियाज़ में जो है स्पीड ज़्यादा होती है, इसीलिए इक्वेटर के आसपास का एरिया जो है अर्थ ऐसे है, देखो ऐसे, तो इक्वेटर के आसपास वाला जो एरिया है वो बल्ज है, थोड़ा सा उठा हुआ है, इसीलिए क्योंकि यहाँ पे जो है उठा हुआ ये स्पीड ज़्यादा ज़्यादा तेज़ घूम रहा है, उसकी वजह से क्या होता है कोरियोलिस फोर्स की वजह से जो उतली उत्तरी जो गोलार्ध है नदर्न हेमिस्फीयर, उसमें जो है राइट डिफ्लेक्शन होती है ऐसे। आप अगर ऐसे आ रहे हो तो ऐसे राइट डिफ्लेक्ट हो जाओगे, और सदर्न हेमिस्फीयर में लेफ्ट डिफ्लेक्शन होती है, ठीक। तो अब जो बिल्कुल इक्वेटर के आसपास तो नहीं, लेकिन जो है इधर और इधर जो है आपका जब पानी जो सरफेस होता है, सरफेस सी वाटर जो होता है, वो करीबन जो है छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस के आसपास जो है गर्म होना चाहिए, लो प्रेशर इसके लिए वजह से बन जाएगा, ठीक। यहाँ से हवा जो है वो ऐसे जैसे है तो हवा ऊपर उठेगी, ये वाली जगह छूटेगी तो हाई प्रेशर मान लीजिए इसके आसपास है, वहाँ से ये आने लगी हवाएं सब जगह से आने लगेंगी, ठीक। ये हवा ऊपर उठती आ रही है, यहाँ पे इसने लो प्रेशर बना दिया, तो लो हाई प्रेशर से हमेशा लो प्रेशर की तरफ हवा चलती है। अब देखिए यहाँ पे हाई ऊपर से अगर आप देखें तो ये लो प्रेशर बना हुआ था, जो है नदर्न हेमिस्फीयर में क्या हो रहा है कि हवा जो है हाई प्रेशर, मान लीजिए यहाँ पे ज़्यादा दबाव है रिलेटिवली यहाँ से, तो यहाँ से हवा आई, विंड आई, तो ये राइट डिफ्लेक्ट हो गई ऐसे, ठीक। यहाँ से आई देखिए राइट डिफ्लेक्ट हो गई ऐसे, यहाँ से आई राइट डिफ्लेक्ट हो गई तो ऐसे। तो आप ये देख रहे हो ये एंटी क्लॉकवाइज हो गया, तो ये नदर्न हेमिस्फीयर में एंटी क्लॉकवाइज इसलिए हो जाता है। इसी तरीके से सदर्न हेमिस्फीयर में क्या होगा, ऐसे आए यूँ इधर घूम गए, ठीक, ऐसे आए, ठीक, लेफ्ट होगा इधर, तो ऐसे आए लेफ्ट होगा, तो देखो ऐसे ये क्लॉकवाइज हो जाता है सदर्न हेमिस्फीयर में, ठीक है। इस तरीके से समझा था आपने पहले कि नहीं समझा था, बताइएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं, सही सरफेस टेम्परेचर होना चाहिए, ठीक, वर्टिकल विंड शेयर नहीं होना चाहिए, ये सारी चीज़ें होती हैं तो आपका जो है साइक्लोन बन जाता है। यही सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं, ठीक। सारी सारी आप लोग जो है वही मैंने आसान भाषा में यहाँ पे समझा दिया, बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है यहाँ पर। पीडीएफ से आराम से पढ़ लीजिएगा अगर आपने सुन लिया, पीडीएफ से पढ़ लिया, और बाकी जो लोग पीडीएफ नहीं भी देख पा रहे हैं, कोई नहीं भी ले रहे हैं, पेड ग्रुप नहीं ज्वाइन किया, कोई बात नहीं, यहाँ पे स्टॉप करके भी आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है आपका कि भारत अब Covaxin को भी पुश कर रहा है कि WHO से उसको जो है आपका इमरजेंसी यूज़ लिस्ट में आ जाए, ठीक, इमरजेंसी यूज़ लिस्ट में आ जाए WHO और आपका यूरोपियन यूनियन है वहाँ से भी इसको अप्रूवल मिल जाए। क्यों? देखो पहले तो कोविशील्ड को मिल चुका है, ऐसा है कि जब ये ई यू एल में आ जाएगा, इमरजेंसी यूज़ लिस्ट में आ जाएगा WHO और ई यू की, तो क्या है कि जो लोग भी जो है ट्रैवल करना चाहते हैं इंडियंस बाहर और जिनको Covaxin वैक्स, वैक्सीन लगी हुई है तो उनको रोका नहीं जाएगा। जैसे कोविशील्ड कोई लगाए हुए है अभी फ़िलहाल में, क्योंकि इस ये इमरजेंसी यूज़ लिस्ट में है WHO की, तो उनको जो है ट्रैवल वीज़ा वीज़ा सब मिल जाएगा, यूरोप में जाने आने का, आने जाना सब आसानी से हो जाएगा। लेकिन अगर Covaxin लगा रखी अभी जब क्योंकि नहीं मिला है और अभी इंडिया चाहता है कि मिल जाए इसको भी अप्रूवल इमरजेंसी यूज़ लिस्ट में WHO की, तो जो है अभी अगर ये चला जाए कोई तो उसको मना कर देंगे, क्योंकि ये है ही नहीं इस लिस्ट में, ठीक। इमरजेंसी यूज़ लिस्ट जो होती है आपकी WHO की, वो यही होती है भाई कि अपना जो है पेंडेमिक या कोई भी को कोरोना ऐसे कोई और पेंडेमिक होता तो जो है सब जगह ये मुहैया हो पाए वैक्सीन, ठीक, और मतलब ड्रग हो, वैक्सीन हो, मेडिकल जो भी हो इनपुट, वो आपका सबको पहुंच पाए, जल्दी पहुंच पाए, कम दाम में पहुंच पाए, इसके लिए इमरजेंसी यूज़ लिस्ट में डाला जाता है। यही यहाँ पे कंटेक्स्ट है आपका। ट्रैवल रिस्ट्रिक्शन हैदराबाद बेस्ड जो है ये Covaxin, अगर इसको डाल दिया गया, ठीक, तो जो है आसानी से लोगों को, इन लोगों को भी, जिन लोगों ने Covaxin लगवा रखी है उनको भी जो है ट्रैवल वीज़ा ये सब मिल जाएगा। मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स जो होता है उसके पास ये टास्क किया गया है कि वो स्टडी करे कि मैटर क्या है और Covaxin को WHO की इमरजेंसी यूज़ लिस्ट में जो है जगह दिलाए, ठीक। ये दुनिया की वो वाली जो है वैक्सीन्स हैं जिनको WHO ने ई यू एल वाली लिस्ट में डाल रखा है, ठीक। वही है फाइज़र की है, मॉडर्ना हो गई, ये आपकी एस्ट्राजेनेका हो गई, ठीक, सिनोवैक है चाइना वाली हो गई, आपका सीनोफार्म ये भी चाइना वाली ही है, ये पता नहीं क्या लिखा हुआ है। और उसके बाद जो है नोवावैक्स भी हो गई, ठीक है ना। तो यही सारी लिस्ट यहाँ पे दे रखी है खाली पिक्चर के फॉर्म में। सत्ताईस यूरोपियन यूनियन मेंबर हैं, वो चाहते हैं कि उनका प्रपोजल है कि वो सिर्फ अलाउ उन्हीं को करेंगे जो फुली वैक्सीनेटेड हों, आउटसाइड यूरोप से आ रहे हैं तो उनको जो है ये क्राइटेरिया है कि ऐसे जो भी WHO की EU मतलब लिस्ट में है, इमरजेंसी यूज़ लिस्ट में, उन्हीं को बस खाली हम लोग ट्रेवल देंगे, जो मैंने पहले बताया। EU लिस्ट वही होती है कि नोवल हेल्थ कोई भी इमरजेंसी है तो सबके पास सारे पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी है तो सबके पास डायग्नोस्टिक रैपिडली पहुँचे, सबके पास पहुँचे और बेहतर से बेहतर जो है सेफ्टी हो, प्रभाव के जो है उसका प्रभावकारिता हो, ठीक, और एफिकेसी हो, गुणवत्ता तो अच्छी होनी ही चाहिए, ठीक। ऐसा नहीं है कि ये लिस्ट में बस डाल दिया और जो है उसको चेक वेक भी करते रहते हैं ये लोग। और असेसमेंट देखेंगे भैया ख़तरा कितना है, कितनी तेज़ी से जो है हम लोग को ये पोटेंशियल इसका समझते हुए रिस्क कितना है, इमरजेंसी यूज़ लिस्ट में हमें वैक्सीन लानी चाहिए, ठीक। और कैसे होता है इमरजेंसी यूज़ लिस्ट में, वही क्वालिटी, गुणवत्ता, सेफ्टी, एफिकेसी, ये सब चेक करेंगे कोविड नाइन्टीन के लिए। और कोल्ड चेन की क्या रिक्वायरमेंट, जैसे फाइज़र इंडिया में हम क्यों नहीं ला रहे हैं अभी तक, क्योंकि फाइज़र को जो है जो उसका लॉजिस्टिक्स है, ट्रांसपोर्टेशन है, उसको रख रखाव है, उसके लिए बहुत कम टेम्परेचर पर उसको रखना पड़ता, नहीं तो वो इफेक्टिव नहीं रहती है। तो हमें ये सब भी चीज़ें देखनी पड़ती हैं, ठीक। और इसके बाद असेसमेंट होता है पहले ये वाली जो चीज़ें कोविड नाइन्टीन वाली, फिर उसको टेक्निकल एडवाइजरी ग्रुप के पास भेजा जाता है, फिर वो रिकमेंडेशन कहता है, फिर फाइनली जो है इमरजेंसी यूज़ में डाला जाता है अगर सही होगी रिकमेंडेशन तो। WHO की लिस्ट में वही जो मैंने ऊपर बताया, Pfizer, BioNTech, AstraZeneca, एस्को bio, Serum Institute of India वाला जो है, और जॉनसन, मॉडर्ना, इन सब, सिनोफार्म, इन सब वैक्सीन को इमरजेंसी यूज़ लिस्ट में डाला जा चुका है, ठीक। इसी के साथ अगला जो टॉपिक है हमारा वो है कि यूनाइटेड किंगडम ने एक जो है डिजिटल सीमा, डिजिटल बॉर्डर की जो है योजना का अनावरण करा है, ठीक, मतलब करेगा ये वाली चीज़ है। अब देखो ये मत सोचना कि ये कोई इंटरनेट से संबंधित नहीं है, ये पढ़ के कई लोग को ये लग सकता है कि इंटरनेट बॉर्डर बना देगा कि जो है जो भी डेटा उनके यहाँ से बाहर नहीं जा पाएगा, ऐसा नहीं है। जो भी लोग यूनाइटेड किंगडम में आना चाहते हैं, ठीक, यहाँ पे लिखा हुआ border will fully Britain with will fully digitise border, ठीक, सीमा को पूरी तरह से डिजिटल कर देगा, जिससे कि देश में प्रवेश करने वाले और, और छोड़ने वाले जो आ रहे हैं जो जा रहे हैं उनकी सटीक सटीकता से निगरानी हो सकेगी, ठीक। तो देखो ये है हमारा जो है मैप ब्रिटेन का, इसमें कई सारी जो है सीज और क्या मैपिंग देख सकते हैं, वो देखिए स्ट्रेट ऑफ डोवर है, ये इंग्लिश चैनल और जो है आपका ये नॉर्थ सी को जोड़ता है, ठीक, इसके अलावा जो आयरिश सी है, सेल्टिक सी। अच्छा ये बताइए, नदन आइलैंड जो कि ब्रिटेन का हिस्सा है, इसमें ये वाली कौन सी लेक है ये, इसका नाम आप लोग को बताना है, ठीक। और अगला जो वो होने वाला है C O P, conference of parties जो है आपकी सी ओ पी किसका, United Nations framework for convention on climate change, ठीक, वो ग्लासगो में होने वाला है, ठीक है, ध्यान रखना ग्लासगो में होने वाला है। 2020 में होना था इटली में, लेकिन वहाँ से पोस्टपोन हो गया, फिर अब 2021 में नवंबर में होगा ग्लासगो में, ठीक, ये ध्यान रखना। तो अब देखो क्या होता है कि ब्रिटेन में आ, कई लोग जो है भाग के चुपके से है ना, बिना वीज़ा इमिग्रेशन के घुस आते हैं। तो जो है ब्रिटेन यहाँ पे एक चीज़ सोच रहा है, क्योंकि ब्रिटेन पहले तो आपका ब्रेक्सिट जब तक नहीं हुआ था, ब्रेक्सिट यूरोपियन यूनियन से जब तक अलग नहीं हुआ तब तक तो यूरोपियन यूनियन वाली चीज़ें करनी पड़ती थी, अब वो अलग हो चुका है। तो अब इसको ये क्या है कि डिजिटल वाला वो करना चाहते हैं, जो लोग भी आएंगे जाएंगे सबका इलेक्ट्रॉनिकली जो है वो दे देगा, ठीक, पेपर वर्क कम होगा लेकिन इसमें जानकारी ज़्यादा होगी और ऑथेंटिक जानकारी होगी। तो कोई अगर आ रहा है तो उसको रोकने में, जानने में, पहचानने में कि हाँ भाई इसके पास डॉक्यूमेंट है कि नहीं है, ये सब जो है ज़्यादा सहूलियत हो जाएगी। बस इसमें ये मेन मुद्दा है, ये मेन चीज़ यहाँ पे बताई गई है। इसका मतलब यही है कि जो भी यहाँ पे आ रहे हैं ब्रिटेन में वीज़ा के बिना, इमिग्रेशन स्टेटस के बिना, उनको जो है इलेक्ट्रॉनिक ट्रैवल ऑथराइजेशन लेना पड़ेगा। वही लोग हैं जो अफ्रीका से भाग के या फिर कहीं और दूसरी जगह पे जो है मरने से बचने के लिए, प्रोसिक्यूशन से बचने के लिए यूके भाग के आ रहे हैं। तो ऐसे लोगों को जो उनका वीज़ा नहीं, इमिग्रेशन स्टेटस नहीं है, उन लोगों को इलेक्ट्रॉनिक ट्रैवल जो है ऑथराइजेशन कराना पड़ेगा, ठीक, जैसा कि यूनाइटेड स्टेट्स में भी चल रहा है, ट्रम्प के टाइम पे लगाया गया था। 2025 तक इसको ला देगा यूके, ये चीज़ करे। डिजिटल आइडेंटिटी में ये होगा कि भैया उसमें वीज़ा वीज़ा एप्लीकेशन सेंटर पे आपको नहीं जाना होगा, आसानी से आप जो है इलेक्ट्रॉनिकली कर लेंगे। अथॉराइजेशन बस उनको वो ब्रिटेन ये चाहता है कि यार जो आ रहे हैं वो सही लोग आएँ बस। वहाँ पे वो कहते हैं हमारे पास रिसोर्सेज वैसे ही कम है, और लोग आ जाएंगे तो हमारे पास रिसोर्सेज की और कमी हो गई। जैसा कि आसाम में अभी पूरा चुनाव लड़ा गया और ये सारी चीज़ें हैं, वैसे यहाँ पर भी ये बोरिस जॉनसन देखिए जब से आए तब से वो इसी तरीके की चीज़ें, पहले तो ब्रेक्सिट उन्होंने कराया, अब ये इमिग्रेशन वाले भी करा रहे हैं। ये मतलब चल रहा है आजकल, ट्रेंड चल रहा है, इस तरीके से करो कि बाहर ही है ये, इसको नहीं आने देंगे, हम आपको सुरक्षा सकते हैं, इस तरीके से फियर फैक्टर बनाओ और जो है अपना वोट बैंक कमाओ। तो ये चीज़ें easier to identify potential threat, जो भी लोग आ रहे हैं थ्रेट तो नहीं है, ये सारी चीज़ें हैं, ठीक। इस निर्णय का कारण क्या है? फॉर डेकेड ये देखा गया है कि कई लोग जो है आ, समझ में नहीं आता कितने लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं, कितने लोग इलीगली आ रहे हैं, ये सब जो है वहाँ की इंटीरियर मिनिस्ट्री ने बोला है, न्यूज़ में बता के कि ये नहीं समझ में आता, इसलिए हम लोग ने इलेक्ट्रॉनिक वाला ये चालू किया है। अच्छा, ये होम ऑफिस लिखा हुआ है, जैसे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है ना इंडिया में, वैसे ही वहाँ का होम ऑफिस जो कि इंटीरियर मिनिस्ट्री होती है वहाँ की, ठीक। तो इसी साथ में जो इंटरलिंकिंग का चुल चल चढ़ी मेरे, और मैंने मुझे एक चीज़ याद आई कि पहले जब ब्रिटिशर्स इंडिया में थे तो होम चार्जेस नाम से एक चीज़ होती थी जिसको कि जो है आपका दादा भाई नौरोजी जी ने बताया था कि ये ड्रेन ऑफ वेल्थ है, ड्रेन ऑफ वेल्थ है, ठीक है ना, ये बोला था ना। तो ये कुछ फैक्ट्स मैं बता रहा हूँ, आप लोग को ये बताना कि होम चार्जेस एक्चुअली था क्या, ठीक। तो ड्रेन ऑफ वेल्थ में कई सारी चीज़ें थी, लेकिन एक चीज़ ये भी थी होम चार्जेस। वो क्या चीज़ थी वो आपको बताना है। यहीं पे यहाँ पे ये सारी चीज़ें बताई कि ब्रिटेन में कई लोग इलीगली आते हैं, उसको रोकना है ताकि हम डिजिटाइज, इसीलिए हम डिजिटाइज कर रहे हैं ताकि जो है पता चल सके और हम थ्रेट को जो है रोक सकें नेशनल security का और वो सब चीज़ें देते हुए। देखिए लिथुआनिया ने जो एक बहुत ही बड़ा कदम उठाया है, चाइना जो कि सेंट्रल, ध्यान से सुनिएगा, यूरोप जो है, ठीक, उसका सेंट्रल और ईस्टर्न, ठीक, जो यूरोप है उसमें 17 प्लस वन कॉपरेशन फोरम बना रहा है, बना चुका है ये चाइना, ठीक। उसमें से लिथुआनिया, अब देखो, अब ये जो लिथुआनिया है ये बाल्टिक ओशियन, बाल्टिक सी जो है उसके पास में आता है, लातविया, लिथुआनिया जो है ये सब, तो इसने इसको भी जोड़ा हुआ था 17 प्लस वन कॉपरेशन फोरम में, चाइना का है। इसमें वही सब चीज़ें करेगा, देखो क्या करेगा, वहीं ब्रिज बनाएगा और सारी चीज़ें जो है रोड इंफ्रास्ट्रक्चर ये सारी चीज़ें बनाएगा। तो इसको लिथुआनिया ने छोड़ दिया, उसने कहा कि हम नहीं इसको करेंगे, इसमें या तो ये 27 प्लस वन करे, ठीक, तो नहीं तो ये क्या कर रहा है, देख एक चीज़ मैंने मैप इसलिए क्यों बनाया है, ये ये कह रहा है लिथुआनिया कि ये डिविजिव है, यानी कि विभाजनकारी है, यूरोप को बांट रहा है, इसको छोड़ दिया ना इसने इस वाले हिस्से को, तो ये कह रहा है लिथुआनिया कि यूरो, यूरोप को बांट रहा है, विभाजन कर रहा है, ठीक। यहाँ पे ये, ये सेंट्रल और सिर्फ ईस्ट का अलग से एक फोरम बनाकर उन लोग को ल्योर कर रहा है, उन लोग क्या जो है, क्योंकि इसके पास पैसे ज़्यादा है। इस चाइना की जो ये पूरी पॉलिसी, इसको एक नाम दिया जाता है चेकबुक डिप्लोमेसी। चेकबुक मतलब पैसे के आधार, मतलब वहाँ के जो भी है मनी के आधार पे जो है अपना जो है वो प्रभुत्व रखता है, उसको नियो कॉलोनिज्म भी बोला जाता है, यानी कि नवीन जो है उपनिवेशिक काल जो है बोला जाता है, ठीक, उपनिवेशवाद बोला जाता है कि ये जो है लोग के पास जाता है, जैसे पाकिस्तान के पास गया, उसने कहा अच्छा तुम्हारे यहाँ रोड बनानी है, ठीक, हमसे लोन ले लो। वो पाकिस्तान ने कहा हाँ ठीक है, हम तो भिखारी हैं ही, दे दो लोन। तो लेकिन लोन चुकाना भी तो पड़ता है ना, ठीक, तो वो लोन जब चुका नहीं पाएंगे तो पाकिस्तान के एक काम करो, तुम्हारा नाम जो है हम कुछ और सी पाकिस्तान रख देते हैं, ठीक, सी क्या है आप चाइना ही समझो, कुछ और मत समझना। तो ये चीज़ है। तो ये ऐसे ही ये पहले भी लोग जो है ब्रिटेन ब्रिटेन करते थे लोन दे, और अभी जो है ये नया तरीका निकाला है चाइना ने लोगों को जो है बांटने में और ये सब करने के लिए। तो देखो यहाँ पे लिथुआनिया ने मेन मुद्दा ये है कि देखो यहाँ पे है, ठीक, बाल्टिक सी के पास में एस्टोनिया, लाटविया, लिथुआनिया, तीन जो है बाल्टिक कंट्रीज बोली जाती है, उसमें लिथुआनिया ने चाइना को ये कह दिया कि छोड़ दिया। अब देखो यहाँ से इसने ऐसे कर रखा है चाइना ने सत्रह कंट्रीज, उसने कहा या तो सत्ताईस करो तुम ये क्यों कर रहे हो? तो ये इसलिए इसने छोड़ दिया डिविजिव नाम देते हुए। बाल्टिक सी लिथुआनिया का ये था seventeen twenty seven plus one आपको करना चाहिए था। पूरी है कहानी ये, ठीक। इन रिसेंट वन मंथ जो है लिथुआनिया ने ये कहा था कि चाइना को जो है ब्लॉक किया कि इनके इन्वेस्टमेंट और ये सब हम कुछ नहीं करेंगे, हमें नहीं चाहिए चाइना का, उसने बोला। और उसने कहा हम तो भैया ताइवान, क्योंकि चाइना मना करता है कि ताइवान जो है चाइना का हिस्सा है, लेकिन चाइना ताइवान अपना ऑटोनॉमी अलग बताता है। तो लिथुआनिया ने को छोड़ना ही था, तो वो क्या है, उसने कहा ठीक है, हम देखो हम अपने यहाँ निवेश भी तुमको नहीं करने देंगे और तुम्हें हम जो है सीधे सीधे ताइवान से ओपन ट्रेड भी करेंगे, ठीक। तो ये वाली चीज़ है। और ये 2012 में चालू किया था चाइना ने और बुडापेस्ट से, और इसमें यही है कि वहाँ पे सेंट्रल और ईस्टर्न यूरोप जो है मेंबर जो है इसमें बनाए गए थे। और इसमें चाइना जो है आपका प्रमोट कर रहा था बिजनेस, इन्वेस्टमेंट इन सब सत्रह कंट्रियों में। कौन कौन सी कंट्रियाँ इनके नाम जो है मैप में प्लीज़ देखिएगा, प्लीज़। कौन कौन से हैं? अल्बानिया, बॉस्निया, हर्जे हर हर्जेगोविना, ठीक, Bulgaria, Croatia, check Republic, Estonia, Greece, Hungary, Latvia, Lithuania, North Macedonia, Montenegro, Poland, Romania, Serbia, Slovakia और स्लोवेनिया। ठीक, ज़रूर देखना और साथ ही साथ मेडिटेरियन सी वाले भी देख लेना प्लीज़। मैपिंग करना बहुत ज़रूरी है, इसको मत छोड़िएगा। मैं बार बार आज मैं छः सात बार बोल चुका हूँ, मैपिंग तो करो यार, ठीक। तो इसमें देखिए यही सब है। उसके अलावा क्या है कि कल्चर में, एजुकेशन में, टूरिज़्म में और ये थिंक टैंक, एनजीओ, इन सब में करेगा चाइना। देख रहे हो हर जगह, हर जगह घुसेंगे हम। और उसके बाद जो है रेलवे लाइन, पोर्ट का मॉडर्नाइजेशन, आधुनिकीकरण करना है, बुनियादी ढांचा बनाना है, ठीक, मोटरवे, ब्रिजेज, ये सब भी करेंगे। तो चाइना की क्या क्या बताया मैंने, चेकबुक डिप्लोमेसी। अब देखो इसलिए बता दिया कि UPSC की आदत है, जीएसटी क्वेश्चन पूछना है तो पूछेगा कि 101 जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है उससे आप क्या समझते हैं, तो वो जो है उसका इनडायरेक्टली कुछ और पूछता है। तो इसलिए चेकबुक डिप्लोमेसी और या फिर न्यू कॉलोनिज्म, ठीक, यानी कि नवीन जो है उपनिवेशवाद जो चल रहा है उससे संबंधित क्या समझते हैं आप चाइना से, तो आपको ये चीज़ लिखनी होगी, ठीक है। क्वेश्चन क्या है मेंस वाला आज बताऊंगा आपको कि क्या चीज़ें आपको, क्या चीज़ें आप मिस कर रहे हो जो है क्वेश्चन करते समय। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग बहुत आसान है। अभी क्या हुआ है कि निर्मला सीतारमन जी जो है हमारी, उन्होंने इसको जो है इसका ट्वेंटियथ मई को इसका बारहवां एनुअल डे था, उसको जो है इसकी मतलब वर्चुअल इसको जो है वो करी है, याद किया है काफ़ी। और ये एक जो है कंपटीशन रेगुलेटर ऑफ इंडिया है, ठीक है। अच्छा ये बताओ, एक सिंपल सा एक क्वेश्चन है कि क्या कंपटीशन होना ये अच्छा होता है क्या कभी? हमेशा क्या अच्छा ही होता है क्या? हमेशा अच्छा नहीं होगा ना। देखो जैसे क्या है कि न्यूज़ चैनल है, मैं आपको मतलब कुछ पॉइंट जोड़ रहा हूँ ऐसे और मेंस में लिखने के लिए।
न्यूज़ चैनल में क्या होता है कि कंपटीशन हो गया, बड़े बड़े जो है प्रमोटर्स ऐसे आ गए जो बिजनेस करते हैं। अब वो लोग के बीच में भीड़ लगी, दौड़ लगी हुई है टीआरपी की। टीआरपी के चक्कर में न्यूज़ जो नहीं, न्यूज़ वो लोग देते नहीं है, न्यूज़ मैन्युफैक्चर करते हैं, ठीक, मैन्युफैक्चर कर हो रही है न्यूज़ और उनको बस टीआरपी है, ये कंपटीशन के लिए तो कर रहे हैं, बस किसी भी तरीके से कंपटीशन जीतना है। तो कंपटीशन होना, जैसे ये बोला था ना कि जो है आपका कैपिटलिज्म में, पूंजीवाद में, कि कंपटीशन होना बहुत ज़रूरी है, लेकिन कंपटीशन होने से सारी चीज़ें, ये पनेशिया नहीं है कि हर चीज़ सही हो जाएगी। कंपटीशन होना जो है एक तरीके से गलत भी है, इसके ऊपर रेगुलेशन होना बहुत ज़रूरी है। तो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया इसीलिए बनाया गया है कि ये कंपटीशन को रेगुलेट करता है इंडिया में, ठीक। देखो अब वैसे आपको रटने में दिक्कत होती है, लेकिन मैंने इसको पूरे इसके पीछे का मकसद मतलब कि वाई फैक्टर बताया ना, तो अब दिमाग में घुसा ना, अब आपको ये याद भी रहेगा। क्यों? क्योंकि आप लोग हर कोई आके जो है स्पून फीडिंग करता है, सिर्फ ये है क्या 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 ये करता है, लेकिन उसके पीछे की बेसिक नॉलेज तो है नहीं, रूट कॉज तो मालूम नहीं है उन लोगों को, तो वो क्या बताएंगे। और आप लोग फिर इसीलिए परेशान होते रहते हैं कि यार रटें कैसे, याद कैसे रखें। अब याद रहेगा ये, ठीक। ये वैधानिक निकाय है और इसका वैधानिक निकाय क्यों होता है, क्योंकि पार्लियामेंट ने एक्ट बनाया 2002 में कि प्रमोट करो कंपटीशन को पूरे भारत में, और साथ ही साथ जो है अप्रिशिएट करो जो भी अप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट अगर कंपटीशन से कोई हो रहे हैं तो उनको रोको, है ना, यही तो बात थी। और उसके बाद 14 अक्टूबर 2003 से ये इस्टेब्लिश हो गया, 2009 से जो है फुली फंक्शनल हो गया। पहले जो चेयरमैन थे उसके वो कौन थे, धनेंद्र कुमार जी थे। ये कंपटीशन, ये कमीशन जो है इसमें एक चेयरमैन होता है, कम से कम दो या ज़्यादा से ज़्यादा छः मेंबर होते हैं इसके, जिनको अपॉइंट करता है कौन, सेंट्रल गवर्नमेंट करता है। इसका उद्देश्य यही है कि मतलब जो कंपटीशन कमीशन का उद्देश्य यही है कि कंपटीशन को जो सही है वो उसको आगे बढ़ाओ, जो नहीं है उसको रोको, ठीक, सिंपल भाषा में। और यहाँ पे ये कि अर्थव्यवस्था के तेज और समावेशी विकास के लिए इनको काम करना है, फेयर और हेल्दी। देख जितने भी कई सारे आपको सुनाई देते होंगे कि मर्जर एंड एक्विजिशन, अधिग्रहण होता है, ठीक, एक्विजिशन होता है, तो ये सब जो है इसमें कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया से जो है वो लेनी पड़ती है क्लीन चिट। तो मार्केट जो है वेलफेयर कल्याण के लिए, उपभोक्ता के कल्याण के लिए काम करना चाहिए, ठीक। पॉलिसी ऐसे बनानी चाहिए जो सबसे ज़्यादा दक्षतापूर्ण हो और हमारी जो इकोनॉमिक रिसोर्सेज हैं, ठीक, आर्थिक जो जो आपके संसाधन है ये अच्छे से यूज़ हो, दक्षतापूर्ण यानी कि एफिशिएंटली यूज़ हो, ठीक। ऐसा ना हो कि जैसे गाड़ियाँ आजकल आती हैं ना, एफिशिएंसी क्या है कि गाड़ी मान लीजिए एक तो आपके पास कार ऐसी है जो एक लीटर में 25 किलोमीटर चल रही है और एक जो है कार बहुत बड़ी सी है जो 25 एक लीटर में जो है दो ढाई किलोमीटर चल रही है, तो कौन सी ज़्यादा एफिशिएंट हुई, 25 किलोमीटर वाली हुई ना।
तो ये चीज़ होती है एफिशिएंट, ठीक। तो डेवलप करो ऐसा इफेक्टिव रिलेशंस बनाओ सारे सेक्टर के रेगुलेटर्स, यानी कि इंश्योरेंस के लिए R D I, I R D I से करो, पेंशन के लिए P F R D I से करो, कैपिटल मार्केट के लिए सेबी से बात करो, इन सबसे भी मिला के रखो, मेल जो बना के रखो हर सेक्टर के रेगुलेटर से, ताकि जो है कंपटीशन जो भी चीज़ें इसमें हो रही हैं वो अच्छे से किया सके। Effectively carry out competition advocacy, जो भी स्टेक होल्डर है इंडियन economy कल्चर जो है कंपटीशन कल्चर को बनाए रखना है, बढ़ाए रखना है, जो गलत है उसको रोकना है, ठीक। और इसके साथ में आज जो हमारा जो देखिए क्वेश्चन नंबर टेन हो गया, दस दिन से हम लोग आंसर राइटिंग कर रहे हैं, आप लोग का काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है, आप लोग लगातार आंसर लिख भी रहे हो, एवेल्युएट भी कर रहे हो, this is very nice and ये बहुत अच्छा है। मैं भी रोज़ एक मॉडल आंसर और जो बेस्ट आंसर लगता है वो देता हूँ, तो आप लोग के लिए जो है पूरी इवेल्युएशन भी है, पूरा जो है वहाँ पे आप लोग को सपोर्ट भी है, बस लिखना आपको है, keep writing, keep on improving. आज का जो क्वेश्चन है, ठीक, वो भी पंद्रह मार्क्स का है, ढाई सौ वर्ड्स में लिखना है और बीस मिनट लीजिएगा। इसमें मैं चाहता हूँ, क्योंकि ये geography के से रिलेटेड क्वेश्चन है, मैं चाहता हूँ कि आप लोग डायग्राम और मैप बनाना सीखें। मैंने economy के लिए economy फ्लो चार्ट बनाने के लिए आप लोग से कहा था, वाले आपने क्वेश्चन किए थे। आज मैं चाहता हूँ कि डायग्राम और मैप बनाना सीखें, इसलिए मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ। अभी बता दे रहा हूँ इस बार क्योंकि शुरुआत है, नहीं तो फिर बाद में बताऊँगा नहीं। यहाँ पे क्या है कि ट्रॉपिक ट्रॉपिकल साइक्लोन यानी कि उष्ण कटिबंधीय चक्रवात क्या है, एक्सप्लेन करिए डायग्राम बनाकर। और दूसरी चीज़ है क्या कंडीशन होती है ट्रॉपिकल साइक्लोन के फॉर्मेशन के लिए, जो मैंने आपको बताया सी सरफेस, ये सारी चीज़ें, ठीक। जहाँ आपको अगर कंटेंट की कमी लग रही है कि आपका नहीं है, पढ़ा हुआ नहीं है, तो वहाँ पढ़ लो फिर लिखो, ठीक। And what are the names in different oceans of the world. अब ये देखो, ये आखिरी पार्ट जो है ये थोड़ा ट्रिकी है, ठीक। मैं क्या बोल रहा हूँ, what are their names, tropical cyclones के names in different oceans of the world, ठीक। मैं बताऊंगा नहीं, ये आपको सोच के लिखना होगा, विश्व के विभिन्न महासागरों में उनके नाम क्या क्या होते हैं। और आगे हम लोग अपने फेवरेट सेक्शन में, जिसका नाम है कौन बनेगा ias पीसीएस, प्रीलिम्स के क्वेश्चन किस तरीके से करने चाहिए वो हम यहाँ समझते हैं। एमसीए, ठीक, MCA ministry of corporate affairs से संबंधित है ये, थ्री पॉइंट ओ की बात हो रही है, ट्रू कौन से संबंधित है ये, इस पे इससे रिलेटेड स्पाइस नाम का एक चीज़ है, होती है, इसको UPSC पीछे पूछ भी चुका है, ठीक, एक दो साल पहले। पहला फेज जो है इंडिया का फर्स्ट मिशन है ई गवर्नेंस प्रोजेक्ट का, एम सी ए ट्वेंटी वन, जिसको लॉन्च किया गया चौबीस मई को, ठीक। और ये लॉन्च किया किसने, आपके defence मिनिस्टर जी ने। अब मैंने अगर इसको फुल फॉर्म आपको बताया है मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स, तो क्या defence मिनिस्टर इसमें हो सकते हैं क्या, बताइए। तो ट्रू पूछा गया तो ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, तो एलिमिनेशन मेथड के थ्रू ए नहीं हो सकता, बी नहीं हो सकता, आपका डी भी नहीं हो सकता, तो सी आंसर हो जाएगा, ठीक। ये जो प्रोजेक्ट है इसमें यही है कि न्यू technology ला के और जितने भी एक्सपीरियंस जो भी ministry of corporate corporate affair से कोई कंपनी है उसको जो भी लोग उस जाके उसके बारे में देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, क्या चीज़ है, क्या बैलेंस शीट चल रही है उनकी, क्या प्रॉफिट है, क्या लॉस कर रहे हैं, सारी चीज़ें। इसके लिए M C A twenty one बनाया गया है। कुल मिला के corporate ministry of corporate affairs में जो कंपनियों का जो भी एडमिनिस्ट्रेशन है, जो उनके लिए उनकी पारदर्शिता, उस सबको बढ़ाने के लिए अनुराग ठाकुर जी ने जो है अभी इसको जो है लॉन्च किया है M C A twenty one three point O ठीक, ये सारी चीज़ें। एम सी ए ट्वेंटी वन क्या होता है? एक ऑनलाइन पोर्टल है कॉर्पोरेट अफेयर मिनिस्ट्री का, 2006 में वैसे लॉन्च हुआ था, ये थ्री पॉइंट ओ है, ध्यान रखना। ठीक, इसमें ये होता है कंपनी का जो है जितने भी उसके हितधारक हैं, जनरल पब्लिक है, उन सबको जो है कंपनी की जानकारी दी जाती है। अगला हमारा जो क्वेश्चन है वो है कि आपका कोलाकैंथ, ठीक, कोलकैंथ नाम से जो है ये है, क्या चीज़ है समझिएगा, इससे संबंधित कौन से जो है स्टेटमेंट ट्रू है। ठीक, तो मेडागास्कर के तट पर शार्क मछुआरों द्वारा एक मछली को विलुप्त होने के कारण करीब माने जाने वाली इस मछली को पुनः खोजा गया है। मतलब ये मछली जो है आपकी कोला, ये कोलाकैंथ जो है एक मछली का नाम है, ऐसा बोला जा रहा है। पहला स्टेटमेंट सही है गलत बताइए। ठीक, अगला स्टेटमेंट है कि कोलाकैंथ जो है ये इसकी history ये कहती है कि ये 420 मिलियन, 20 मिलियन, एक मिलियन में 10 लाख होता है, ध्यान रखना, 420 मिलियन ईयर एगो, ठीक, ये आई थी। और इसको फोर लेग्ड फॉसिल फ्यूल भी बोला जाता है, मतलब चार पैरों पैरों वाली जो है जीवाश्म मछली भी बोला जाता है, ये चीज़ है। ठीक, तो क्या ये सही है स्टेटमेंट बताइए। ठीक, वन एंड टू भी हो सकता है अगर दोनों सही हैं, या फिर डी भी हो सकता है अगर तीसरा वाला सही हो। तीसरा स्टेटमेंट क्या है, साइंटिस्ट ये समझते हैं कि कोलोकैंथ जो है ये एक्सटेंट हो गई थी छियासठ साल पहले, ठीक, 420 साल पहले ये हुई है, आई है, आई मतलब सब माना जाता है कि तब से है ये, और चार पैरों वाली जीवाश्म मछली है। और लेकिन ये कहते हैं कि ये विलुप्त हो गई थी छियासठ मिलियन ईयर्स पहले, मतलब बोला जाता है कि डायनासोर के टाइम पे जिससे पहले की है और ये विलुप्त हो गई थी। ठीक, लेकिन अभी तो ये ढूंढी गई है भाई। और इसका लाइव लिविंग स्पेसिमेन उन्नीस सौ अड़तीस में साउथ अफ्रीका कोस्ट पे कुछ फाउंड हुआ था। ठीक, पहले जब ये देखा गया था कि भैया छियालीस मिलियन पहले, फिर इसको ढूंढ लिया गया उन्नीस सौ अड़तीस में, अब फिर उसके बाद माना जा रहा था एक्सटेंट हो गया, अब ये फिर से ढूंढी गई है मेडागास्कर में। इसमें सारे स्टेटमेंट सही हैं। देखिए इस टाइप की दिखती है, कितनी सुंदर है। तो इसी साथ में हम लोग का आज का सेशन खत्म होता है। अगर आप लोग को अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक का बटन तोड़िए, शेयर और सब्सक्राइब करके और लोगों को जोड़िए और लोगों को जो है ये वाला जो हमारा ये मिशन चल रहा है इसको जो है आगे बढ़ाइए। ठीक, अगर आप लोग को हमारा गाइडेंस और कंटेंट अच्छा लगता है तो UPSC जो है का चार जून से और EPFO का जो है सत्ताईस मई से नए जो है पूरे कंप्लीट पेड ग्रुप या फिर सिर्फ टेस्ट सीरीज के पेड ग्रुप जो है चालू हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पे कॉल करिए। तो चलिए कल फिर से मुलाकात होगी आप लोग से सुबह छः बजे, तब तक के लिए लेते हैं आपसे अलविदा। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है, वंदे मातरम।